नमस्कार अगर हम कोई चीखने चिलाने वाला न्यूज चैनल होते तो एकदम चीख चीख कर चिला चिला कर ना सिर्फ न्यूज चैनल के तरह हैं बलकि कभी-कभी हमारे प्रधान सेवक भी कर देते हैं कि मैंने यह किया मैंने वो किया अगर हम प्रधान सेवक होते या हिंदी का कोई न्यूज चैनल होते तो चिला चिला कर बोलते दो वायर के करक्रम जनगण मन की बात का अजर वित्त मंत्री ने तीन दिन बाद अपना मूँ खोला और वो बोले लेकिन हम जानते हैं कि मतलब हमेशा जब भी कोई संकट की घड़ी आती है तो लोग जो उपर वाले लोग हैं यह दुबक जाते हैं यह चूप हो जाते हैं इदर उदर हो जाते हैं जूनियर्स को आगे कर देते हैं बोलने के लिए बेराल अरुन जेटली वित्त मंत्री जो कि 14 फर्वरी 2018 को गैराजार 400 करोड का निरव मोधी केस सामने आया अब इसको निरव मोधी केस क्यों कहा जा रहा है आई टी मिनिस्टर जो रविशंकर प्रसाद हैं उन्हों तो इतरास जता है कि छोटा मोधी कहा जा रहा है कुछ टेलविजन चैनल्स ने मोधी शब्ध हट ही हो बहराल सवाल हमारा यह है कि मेहुल चौकसी का नाम क्यों नहीं लिया जा रहा है जो सीबी आई की एफ आई आर है उसमें 11,400 करोड या 11,300 करोड का जो अमाउंट है उसमें से मुश्किल से कुछ 100 कुछ सेंक्रे ही मतलब 380 करोड का यह निरव मोधी के नाम जाता है बा जब बूले तो उनोंने सबको सबक दिया लेसन दिया बजाए इसके की जिम्मा खुद लें वित्मंत्री होने के नाते पहले चुप रहे जिम्मा लेने के बजाए उन्होंने दूसरों को नसीहत दी नसीहत किस-किस को दी पंजाब नेशनल बैंक के मैनेजमेंट को उसके इंटर्नल और एक्स्टर्नल ऑडिटर जो होते हैं जो ऑडिट करते हैं जो निगाह रखते हैं बाहर वाले भी होते हैं और चार्टेड अकाउंटेंट्स को नसीहत दी और उसके बाद कुछ ऐसी सूपरवाइजरी एजिंसिस को नसीहत दी जिनके नाम उन्होंने नहीं लिए कि इन्होंने गलतियां की हैं इनको आत्ममंथन करना चाहिए जैसे कि इनको बीजेपी की तरह चिंतन शिवर लगाना चाहिए या आत्ममंधन करना चाहिए अगर आपसे यही सुनना था वित्वमंत्री महोदे नसीहती सुनने थी तो हमसे भी एक नसीहत ले लिजे कृपया वित्वमंत्राले का नाम भी इस लिस्ट में शामिल कर लिजे जो नोडले जेंसी है और इस नाम को शामिल करने के लिए कि वित्वमंत्राले को ध्यान रखना चाहिए आप ये प्रात्ना या अपील कर सकते हैं वित्वमंत्री से उनका नाम अरुंजेटली है मतलब जो आपका अपना मंत्राले है जिसके तहर सब कुस आता है आप उनको नसीदे रहां कि आतमा मंत्टन करो और बिजनेस नसीदे रहां कि कुछ प्रैक्निस अच्छी नहीं हैं आप अपने डामन PhDIs हां बिल्कुल अपने डामन को उज़्ना रखना चाहते है परमहंस की मुद्रा कि थरह जिमनय दारी आप की बनती है प्राम्री responsibility प्रात्मिक्ता आप यह नहीं कह सकतें कि यह बैंक का अंद्रूनी मामला है जैसे आपके एक जूनियर ने कहा था मेरे खाल प्रकाश जावड़े करतें कि यह तो बैंक का मामला है इसमें सरकार का क्या बिल्कुल वैसे ही जैसे उन्होंने उस वक्त भी कहा था कि चार ज़ज वहां नसीहत दीजिए और मेरा आपसे अनुरोध है नसीहत भी नहीं है कि आप वित मंत्राले को भी नसीहत दीजिए उनसे कहिए कि वह चौकस रहें चाक चौबन रहें रिजब बैंक को आपने कुछ नहीं कहा क्योंकि रिजब बैंक बेशहरा अभी तक नोट बंदी के नोट गिन रहा है आभी तक फिगर सामने नहीं आई है पतोब यह भी इनकीए PCC नकी काबलायत सरकार चलाने की मंत्राले चलाने की काबलियत का एक नमूना है एक उदाहरण है उन्होंने कहा है कि बैंक के जो बाहर वाले ओडिटर्स और अंदर वाले ओडिटर्स होते हैं वो इस फ्रॉड को पकड़ नहीं पाए जो साथ साल से चल रहा था तो साथ साल में उसे चार साल तो आप कि सरकार रही है तो जिमेदारी आप पर भी आती है नहीं आती नैतिक जिमेदारी नाम की की कोई चीज होती है नहीं होती मेराल यहीं का उने लैंडर जोंग मृंबस का ले दिलिंग्विंट कि जो पैसा दे रहे थे वह वो चेक नहीं कर पाए कि कौन-कौन लोग ऐसे हैं जो आपस नहीं करेंगे एक अर्जा चपत लग चुकी है 11,300 करोड एक फिगर है 14,000 दूसरी फिगर है 20,000 करोड तीसरी फिगर है अभी और भी फिगर सामने आ रही है 488 और ऐसे अकाउंट है जो NPS की कगार पर है और हजार की तादाद में ऐसे अकाउंट से विल्फुल डिफॉल्टर से हजारों की तादाद में है वो उनकी पूरी लिस्ट है उसको गिनने के लिए मतलब और दिखाने के लिए हमें शायद आदा दिन लग जाए वो भी हमारे पास हैं बेराल साथ में जेटली साब ने थोड़ा सा Supervisory Agencies are now to introspect as what are the additional mechanism they have to put in place to ensure that stray cases don't become a pattern again. जो Agencies हैं Supervisory Agencies उनको ख्याल रखना होगा कि और नए नए सिस्टम कैसे पैदा करें और नए तरीके कैसे बनाएं कि stray cases इका दुक्का ऐसे case दुबारा ना बन जाए ये इका दुक्का case नहीं है आपके लाकों करोड तो NPS हैं दो लाक और ग्यारा हजार करोड तो आप बैंकों को दे रहे हमारा पैसा ताकि बैंक खड़े होकर उनी को ही वापिस लोन दे सके 488 का मैंने एक और जिक्र किया था उससे पहले हजारों का भी जिक्र कर चुका हूँ तो यह स्ट्रे केस नहीं है स्ट्रे केस कहके कि मैंने इकका दुक्का केस है तो अबरेशन है इसे रफा दफा नहीं किया जा सकता आपने ऐसी कोशिश पहले भी की थी पितिमंत्र जी आपको मैं कोट कर रहा हूँ अइस पहले है सन 2014 में स्टे टूरिज्म मिनिस्टर की कांफ्रिंस थी तो आप नयने आये थे तब आपने कहा था one small incident of rape in डेली यह पध्या केस था जिसको आपनने one small incident of rape in डेली one small incident of rape रफादफा करना है कि वन स्मॉल इंट रेप इन डिली अड़िताइज्ट वर्लड ओवर जैसे कि उसका प्रचार किया गया हो जैसे कि अपने आप में बहुत बड़ी घटना ना हो ख़बर ना हो प्रचार हो Advertised world over is enough to cost us billions of dollars in terms of lower tourism. हमें करोरो अरबोर रुपे का नुकसान हुआ, जो छोटा सेलानी आता है, उसने आना बंद करती है. JTL had said while addressing a conference of state tourism ministers in 2014. He later clarified, बाद में उन्हों कहा कि उनका comment जो था, One incident like the Nirbhaiya gang rape had cost the country millions of dollars as something that has been misunderstood. कि जो उनका comment था Nirbhaiya race case पर, कि one small incident rape उसको गलत समझा गया. शुक्र उन्होंने ये नहीं कहा कि तोड़ा मरोडा गया. आज कुल तो कोई भी छुट भाईया नेता भी उठकर कहता है, मेरा बयान तोड़ा मरोडा गया. खुद TV भी भी बोल रहा है, बाद में जब कोट करते हैं तो कहते हैं, तोड़ा मरोडा गया. जेडली साब कहते हैं कि I regret, I regret and apologize, दोने में फरक है, मैं इस पर भी आता हूं. I regret that some word that I used was construed as insensitive. मुझे खेद है कि कोई एक ऐसा लव्स मैंने इस्तिमाल किया, जिसको समवेदन हीन माना गया, लेकिन मेरी वो नियत नहीं थी. I have always been very outspoken about issues relating to crime against women. मैंने हमेशा महिलाओं के हक में बात करी है, उनके खिलाफ जो अपराद होते हैं, उनके खिलाफ बोला हूं मैं. I am very sensitive to these issues myself. मैं खुद बड़ा समवेदन शील हूं. I regret that some word. I regret or apologize, दोनों में फर्क है. Regret होता है, मुझे खेद है कि आपको बुरा लगा. That's it. और दूसरा है, मैं माफी मांगता हूं कि मेरी वजह से आपको बुरा लगा. माफी मांगना एक बात है, और यह कहना कि it's your problem. आपको तकलीफ पहुंची मुझे खेद है, I regret the fact कि आपको तकलीफ पहुंची. मैं आपने शब वापस नहीं ले रहा हूं. बहराल वापस आते हैं, जेटली साब ने इतने बाद मुझ खोला है, तो हमारा फर्ज बनता है यह सब बताना. हम बस यहीं चाहेंगे कि जो जो उन्होंने नसेहते दी हैं, रिज़दब बैंक को छोड़कर, अपने मंत्राले को छोड़कर बागी सब को नसीहत दे दी, सब को उनकी हकिकत बता दी, हमारी यही आपसे इलतिजा है, आपसे अनुरोध है, और आपको नसीहत भी है, कि वक् वित मंत्राले को भी इसमें शामिल करें, क्योंकि नोडल मंत्राले वही है, धूरी वही है, सब बैंकों के ओपर की धूरी वही है, रिज़द बैंक तो बिजी है नोट गिनने में, ठीक है, वित मंत्राले को भी शामिल कीजिए, इस पूरा जो स्कैम सामने आया है, 11,300 सब बहुत बड़ा स्कैम है यह, इसमें वित मंत्राले अपना पला नहीं जाड़ सकता, और वित मंत्राले शामिल हो इस सूची में, इसके लिए आप वित मंत्री उनको एक अरजी दीजिए, उनसे दरख्वास्त कीजिए, वित मंत्री का नाम अरुन जेटली है, आप देख हो बहुत सूच नाव सकी में जेजिए